Good afternoon and welcome back to my new video. तो ये जो वीडियो है ये Friday का है और दोपहर का वक्त था, बच्चे गए हुए थे ट्यूशन और ट्यूशन से वो जल्दी ही आ गए थे क्योंकि Friday वाले दिन उनकी छुट्टी थी तो जल्दी ट्यूशन जाने के बाद फिर उनकी छुट्टी भी जल्दी हो गई थी। अब बच्चे घर आए तो यहाँ पर मैं कट कर रही हूँ वाटरमेलन। तो ठंडा हो गया था एकदम, फ्रिज में रखा हुआ था। वेदांश तो नहीं खाता है लेकिन मैं और वंशिका खाएंगे और ये वाटरमेलन स्पेशली आता भी वंशिका के लिए ही है और अभी तो मुझे भी अच्छा लगने लगा है, बहुत ही ज़्यादा मीठा था। तो बस यहाँ पर जो है ना दोपहर के टाइम आजकल हम लोग फ्रूट ही खाते हैं मोस्टली, मतलब खाना खाने का सच में मन नहीं करता इस तरीके से ये खरबूज तरबूज मिल जाए ना तो अच्छा लगता है। तो देखिए यहाँ पर जो है मैंने अच्छे से जो है इसको कट कर लिया है, थोड़ा सा दे दूँगी मैं वंशिका को और थोड़ा सा जो है मैं अपने लिए निकाल लूँगी। और मैं इसमें ना थोड़ा सा काला नमक ऐड करके खाती हूँ तो और भी ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो आ, मेरा ये था कि मैं जो है एक सीरीज़ देखने वाली हूँ, तो बस मैं पहुँच गई हूँ अपने रूम में, आराम से बैठ के एक डेढ़ घंटा मैं देखूँगी सीरीज़ और उसके बाद फिर जो है आगे की करेंगे तैयारी, मतलब कि आगे के कामों को करेंगे, लेकिन उससे पहले थोड़ा सा जो है रेस्ट कर लेते हैं। मैंने बोला तो था कि मैं एक से डेढ़ घंटे की सीरीज़ देखूंगी, लेकिन सीरीज़ ऐसी होती है ना कि अगर आप एक बार देखने लग जाओ तो फिर पूरी ख़त्म करके ही जो है दम लेते हो। तो मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ, एक से डेढ़ घंटे सोचा था लेकिन तीन घंटे तक जो है मैं टीवी के सामने से उठी ही नहीं। यहाँ पर देखिए ये शाम का वक्त हो गया है और टीवी देखते देखते ना मेरे सर में भी दर्द शुरू हो गया था क्योंकि मैं इतना ज़्यादा टीवी देखती नहीं हूँ, लेकिन हाँ अगर कोई सीरीज़ मुझे पसंद आ गई तो फिर जो है मैं देखना शुरू कर देती हूँ। सर में दर्द हो रहा था तो सोचा क्यों ना एक कप चाय बना लेती हूँ। और ये देखिए सुबह का दूध मंगवाया हुआ था और इसको बॉईल भी करने के लिए नहीं रखा था, तो अभी जब चाय बना रही थी तभी जाके याद आया कि दूध भी बॉईल करना है, तो बस इसको भी जो है साथ के साथ में चढ़ा दूँगी बॉईल करने के लिए। और आज Friday है तो सोचा क्यों ना Friday special dinner बनाया जाए। बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही थी और इतनी गर्मी में आपको पता ही है कि सबसे ज़्यादा जो दुख देने वाली चीज़ होती है वो होती है रोटी बनाना। तो मैं बनाने वाली हूँ आज चावल और साथ में बनाऊँगी राजमा। वैसे तो रात को कहते हैं राजमा खानी नहीं चाहिए और मैं कभी बनाती भी नहीं हूँ, लेकिन आज मैंने सोचा कि चलिए मैं बना लेती हूँ, कोई बात नहीं। यहाँ पर देखिए जब तक जो है मैं चाय पीऊँगी तब तक मैं रख दूँगी राजमा को बॉईल होने के लिए। और ये वाली राजमा बहुत अच्छी है, हम लोग डी मार्ट से ही लेकर आए थे। तो चार पांच सीटी इसको पहले लगा दो और फिर बंद कर दो और फिर आधा घंटे बाद चार पांच सीटी लगा दो, तो ये राजमा बहुत अच्छे से बॉईल हो जाते हैं, मतलब बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लेती है। यहाँ पर चाय बन के हो गई थी रेडी, तो बस अभी आराम से बैठ के पीऊँगी चाय। और ये जो आपको कॉफ़ी मग मेरे हाथ में दिख रहा है ना, ये वेदांश जिस दिन बर्थडे पार्टी में गया था ना तो उसको जो है रिटर्न गिफ्ट मिला था। तो उसने आते ही मुझे बोल दिया था कि मम्मा ये कप आप ले लेना क्योंकि आपको ना कॉफ़ी मग का शौक़ है। तो बस जैसे ही नया मग आता है फिर मैं उसमें जो है पहले चाय पीती हूँ। चाय पीते पीते मैं करूँगी यहाँ पर भिंडी की तैयारी, मतलब भिंडी की सब्ज़ी बनाने की तैयारी। आज सब्ज़ी नहीं बनाऊँगी, आज मैं बनाने वाली हूँ कुरकुरी भिंडी। मैंने बहुत सुना है कुरकुरी भिंडी के बारे में, नेट में मैं हमेशा ही सर्च करती रहती थी कि बनती कैसे है। और आज फिर मैंने कहा कि चलो, क्योंकि मैं राजमा और चावल बना रही हूँ तो एक साइड में सब्ज़ी चाहिए होती है, तो ये वाली सब्ज़ी जो है ट्राई करते हैं। तो भिंडी को मैंने अच्छे से कट कर लिया है, इसके बीज वगैरह मैंने नहीं निकाले हैं क्योंकि मुझे ये बनानी है एयर फ्रायर में। और भिंडी को अभी थोड़ी देर के लिए ऐसे ही रख दिया है। उससे पहले जो है ये राजमा बॉईल हो चुकी थी, तो उसके मसाले जो है ना मैं वो तैयार करूँगी। मैं ना अलग अलग तरीके से जो है राजमा बनाती रहती हूँ, मतलब जैसा मेरा मन करता है। तो आज मैं क्या करूँगी, सारी चीज़ों को एक साथ ही पीस दूँगी और फिर जो है इस मसाले को बहुत अच्छे से भूनना होता है। तो यहाँ पर जो है मैंने डेढ़ प्याज ले लिया है जिसको मैंने कट कर दिया है, और साथ में तीन टमाटर थे ये। तो ये सारी ही चीज़ों का जो है मिक्सी में मैं पेस्ट बना लूँगी। साथ में इसमें मैं ऐड कर रही हूँ हरी मिर्ची, बहुत ज़्यादा नहीं, तीन से चार हरी मिर्ची ऐड करूँगी मैं, और ये बहुत ज़्यादा तीखी है भी नहीं। बस इसका जो है मैंने बना लिया था पेस्ट, और उसके बाद मैं जो है सीधे चावल चढ़ा दूँगी। तो चार बर्नर वाली गैस का ये तो फ़ायदा होता है कि एक गैस में आप जो है चावल चढ़ा लो, एक गैस में दूध, एक गैस में राजमा फ्राई कर लो या कोई भी दाल बना लो, और अगर आपको कोई एक आधी सब्ज़ी भी बनानी है गैस में तो आप वो भी बना सकते हो। तो ये है कि काम थोड़ा सा इजी हो जाता है। खैर इधर देखिए मैंने चावल भी चढ़ा लिए हैं और अब कर लेते हैं इस भिंडी की तैयारी। और आजकल इतनी ज़्यादा गर्मी है, इतनी ज़्यादा गर्मी है कि कैमरा जब मेरा लगा हुआ था ना, मतलब मैं वीडियो शूट कर रही थी, तो कैमरे का मतलब फ़ोन का जो टेम्परेचर है वो बहुत ज़्यादा हाई हो गया था। इतना हाई हो गया था कि ना फ़ोन पे वार्निंग आनी शुरू हो गई थी कि कैमरा ऑफ़ कर दो तुरंत से, क्योंकि टेम्परेचर बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। तो बड़ी मुश्किल हो जाती है ऐसे टाइम पे वीडियो भी बनाने में। तो भिंडी की तैयारी करने से पहले ना ये थोड़े से बर्तन थे, थोड़े तो नहीं थे, मतलब थोड़े थोड़े करके थोड़ा ज़्यादा ही हो गए थे। तो मैंने सोचा क्यों ना इनको पहले मैं धो लेती हूँ, क्योंकि अभी मुझे जो डिनर की तैयारी करनी है तो उसके बाद हम लोग खाना खाएंगे, वो वाले बर्तन भी हो जाएंगे, तो ये इकट्ठा होके बहुत सारे हो जाएंगे। तो इससे अच्छा है कि थोड़े थोड़े करके ही धुलते रहेंगे तो अपने लिए काम थोड़ा सा ईजी रहेगा। धुल गए थे बर्तन, और अब ये जो राजमा है ना, मैं इसमें तड़का लगाने की पहले तैयारी करूँगी। तो आ, सोच रही थी पहले भिंडी बना लूँ, फिर मैंने सोचा नहीं पहले राजमा में तड़के की भी तैयारी कर लेती हूँ, क्योंकि आ, ये जो मसाला मैंने तैयार किया है इसको भुनने में टाइम लगता है। तो जब तक ये मसाला भुनेगा फिर उस बीच जो है मैं ये भिंडी को एयर फ्रायर में रख दूँगी, क्योंकि इसमें मुझे कुछ ज़्यादा काम करना नहीं है। तो मैंने मस्टर्ड ऑयल ले लिया है कुकर में, उसमें हींग और जीरा ऐड किया है, और इसको जो है जैसे ही अच्छे से भुन जाएगा आधा प्याज जो है मैंने इसमें डाल दिया है, मतलब छोटा छोटा कट करके डाला था। तो प्याज अच्छे से भूनने के बाद फिर मैंने इसमें जो है वो जो टमाटर वगैरह था ना वो सब ऐड कर दिया था और साथ में मैंने इसमें एक चम्मच जिंजर गार्लिक पेस्ट भी ऐड किया था। तो अभी जब तक मेरे पास वो पेस्ट है मैं उसको ही ऐड करती हूँ, क्योंकि मैं सोच रही हूँ कि मैं उसको जल्दी जल्दी से ख़त्म कर लूँ और जब वो ख़त्म हो जाएगा तो उसके बाद मैं घर पे ही बनाऊँगी जिंजर गार्लिक पेस्ट। अब बारी आती है कुरकुरी भिंडी बनाने की। तो भिंडी मैंने ले ली है, इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच बेसन और साथ में एक चम्मच के करीब ही जो कॉर्नफ्लावर होता है वो ऐड कर दिया है मैंने। और उसके बाद इसमें जो नॉर्मल ड्राई मसाले होते हैं वो ऐड करेंगे, नमक, मिर्च, धनिया पाउडर और लाल मिर्च का पाउडर और साथ में एक नींबू जो है वो मैं इसमें डालूँगी। और नींबू डालने के बाद हम इसमें थोड़ा सा जो तेल होता है ना वो भी डालेंगे, मतलब दो तीन चम्मच ही इसमें तेल डालना है। वो वाली क्लिप मुझसे मिस हो गई थी क्योंकि जैसे मैंने बताया मेरा फ़ोन जो है ना वो बहुत ज़्यादा गर्म हो गया था। तो अच्छे से फिर उसके बाद मैंने इसको हाथों की हेल्प से मिक्स करा है और इस तरीके से ना एयर फ्रायर में मैं इसको फ्राई होने के लिए रख दूँगी। तो एयर फ्रायर का ये फ़ायदा तो होता है कि बहुत कम ऑयल में ही आप काफ़ी सारी चीज़ें जो है बना सकते हो। और बस इसको इस तरीके से एयर फ्रायर में रखना है और 185 डिग्री मैंने टेम्परेचर किया था और 15 मिनट का इसमें जो है मैंने टाइमर सेट कर दिया था। और इधर जो है ना मसाले भी देखिए भुन चुके थे, तो इसमें अच्छा सा मिक्स देंगे और उसके बाद जो है मैं इसमें ऐड करूँगी राजमा। और राजमा ऐड करने के बाद थोड़ा सा पानी अभी मुझे और इसमें ऐड करना है और फिर दो से तीन सीटी लगाएंगे तो बस यहाँ पर राजमा बनके हो जाएगी बिल्कुल तैयार।
तो यहाँ पर रेडी हो गई है कुरकुरी भिंडी, लेकिन ये ना थोड़ी सी ज़्यादा ही जो है पक गई है। देखिए कहीं कहीं पर ना कोई कोई भिंडी कुछ ज़्यादा सी ही जो है पक गई है, क्योंकि मैंने जो है फ़र्स्ट टाइम ट्राई किया था तो मुझे जो है अंदाज़ा <laughs> नहीं आया और शायद भिंडी भी थोड़ा सा ज़्यादा थी इस वजह से। बट चलिए जो भी है फ़िलहाल देखने में तो अच्छी लग रही है, बाकी तो टेस्ट करने में पता चलेगा कि कैसी बनी है।
और बाहर इतना तेज़ तूफान चलने लगा ना, देखिए आवाज़ सुनिए, हवा तो ठंडी है पर ये जो गंदगी हुई है ना यहाँ देखो, ये हालत हो गई।
ठंडी हवा। किसी के कपड़ा भी आकर गिर गया है।
हाँ ये देखो, मैं लाइट्स जला देती हूँ पहले, ये पूरी गंदगी हो गई है और बहुत तेज़ तूफान आ रहा है।
हवा ठंडी
आज वैसे बताया तो था तूफान का, बट ये अचानक से आया है।
बस
देखो नीचे पेड़ पौधे देखते हैं, देखिए मैं आपको जूम करके दिखाती हूँ हालत क्या है, देख रहे हो आप। और मैं एक बार उसको देख के आती हूँ, वो अपने बच्चों के लिए ना।
मम्मी मत जाओ, वो उड़ जाएगा।
नहीं मैं बस मैं दूर से ही जाऊंगी, मैं ज़्यादा पास नहीं जाऊंगी बेटा।
मम्मा बस नहीं, उससे आगे जाओगे तो वो उड़ जाएगा। अब अंदर आ जाओ।
चलो ठीक है, इसको बैठे रहने देते। और पूरी धूल हो गई है, कल के लिए आफत। ये इतनी बालकनी जो है ना धोनी पड़ेगी, ये देखो।
फाइनली ठंडी हवा आ रही है वो भी बहुत ज़्यादा।
ठंडी हवा आ रही है, किसी का कपड़ा भी उड़ के आया हुआ है। तो जिस <laughs> जिसका बहुत दिनों से वेट था, फाइनली बारिश भी हो गई है बहुत तेज़।
हाँ क्या हो रहा है?
अंधेरे में इस तरफ दिखेगा, ये देखिए।
माँ।